पोडिसा की बालासोर में दो जून की शाम उस समय हरतम्प मच गया जब दो ट्रेन में दीशन हास्ते की चपेट में सैक्रोव यात्री आ गए इन लोगों को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि जिन दो ट्रेनों में वो सफर कर रहे हैं वो उनका आकरी सफर बनने वाला है इस आस्ते में 300 से जादा लोग अपनी जान गवा चुके हैं वही करीब 800 से जादा लोग घायल हो गए हैं आपको बता दे कि शुकरवार के दिन भारत के बड़े स्टेशन में से एक हावडा रेल्वे स्टेशन से दो पहर टीन बचकर 20 मिनट पर हावडा से चैने ही जाने वाली कोरुमंडल एक्सप्रेस रवाना हुई इससे करीब साड़े पांच गंटे पहले साइबर सिटी के नाम से मश्यूर कनातर की बंगलोरू रेल्वे स्टेशन से चलने वाली बंगलोरू हावडा सुपर फास एक्सप्रेस सुभा दस बचकर 25 मिनट पर निकल दी है कुछ दूर चलते ही दोनों तरफ से चली ट्रेने स्टेट पकड़ती है और अचानत से ओडिसा की बाला सोर स्टेशन से थोड़ा आगे बहानगा बाजार स्टेशन की आउटर लाइन के पास शाम साथ बज़े टीन ट्रेन सबसे बड़े हासे का शिकार होती है हासा इतना गंबीर था कि दूर दूर तक डिब्बे बिख्रे वे दिखाई दिये और कहीं लोग इस बीशन हासे का शिकार हो गए वही इस बीश हासे की शिकार हुई ट्रेनों के ड्राइवर और गाड को लेकर बड़ी जानकारी साम्यारी है जिसमें बताये गया है कि ट्रेनों के ड्राइवर और गाड का हासे में आखिर क्या हुआ क्या वहें लोग सुरक्षित हैं पेसे लेकर डेल्वी की अधिकारी का बयान सामने आया है उन्होंने बताया है कि इन दोनों ट्रेनों की ड्राइवर और गाड घायल है और उनका अलग अस्पतालों में इलाज जारी है अधिकारी ने ये भी बताया है कि इस हास्ते में शामिल मालगारी का इंजन चालक और गाड बाल बाल बच गए है उन्होंने ये भी बताए कि गायलों की लिस्ट में कोरो मंडल एक्सप्रेस के लोको पाइलेट और उनके सहाइक के साथक गाड और बंगलोरू हावडा सुपरफास एक्सप्रेस के गाड शामी है दक्षिनपूर रेल्वे के खड़कपूर मंडल की वरिष्ट मंडल कमेर्शल मैनेजर राजिश कुमार ने कहा है कि कोरो मंडल एक्सप्रेस के लोको पाइलेट सहाइक लोको पाइलेट पता गाड और बंगलोरू हावडा एक्सप्रेस के गाड का अलग अस्पतालों में इला जाने के लिए उचिस्तरियत जांच के आदेश भी दिये हैं वहीं इस बीच वेल अधिकारियों ने इस बीशन हाथ से की प्राडंबिक जांच रिपोर्ट सौब दी है इसमें यह पता चला है कि दुरगतनागर्थी कोरुमंडल एक्सप्रेस क्रें बहानदा बाजर स्टेशन से ख्लीक पहले मुठ्य मारगी के बजाए लोप लाइंग पर चली गई और वहां पहले से खड़ी एक मालगाडी से तक्रा गई इस शुरुवाती जांच रिपोर्ट से संकेत मिलता है कि कोरुमंडल एक्सप्रेस को पहले ग्रीन सिगनल दिया गया था फिर बंद कर दिया इसमें कहा गया है कि सिगनल दिया गया था और ट्रेन संख्रा 12,841 को अप में लाइंग के लिए रवाना क्या गया था लेकिन टेन अप लूप लाइंग में प्रवेश कर गई और लूप लाइंग पर खड़ी मालगाडी से टक्रा गई और पट्री से उतर गई इस भी ट्र इन नंबर 12,844 डाउन में लाइन से गुजरी और उसके दो डिब्बे पट्री से उतर गए और पलट गए वही रेल्वे ने इस आसे में जानदवाने वाले यातियों के परिजनों के लिए 10-10 लाख रुपे और गंभी रूप से गायलों के लिए 2-2 लाख रुपे और माम प्रें राशी देने की गोशना की है इसके लावा कहीं अन्य राज्यों ने भी साहिता की गोशना की है